हाय गाइस, आजकल बहुत सारे Minoxidil से मार्केट पूरा भर गया है। हर डॉक्टर नया Minoxidil देता है, आपको भी ऑनलाइन बहुत सारे ऑप्शन Minoxidil के दिख रहे हैं। तो विच ब्रांड इज़ बेटर, आपको कौन सी ब्रांड आपके लिए बेस्ट है या कौन सा Minoxidil सबसे बेस्ट है, इसके ऊपर आज हम वीडियो पे डिटेल्स में जाएंगे। तो दोस्तों, सबसे पहला तो Minoxidil काम कैसे करता है। Minoxidil मॉलिक्यूल एक वाजोडायलेटर नाम की ड्रग है। अब दोस्तों, वाजोडायलेटर क्या होता है? वाजोडायलेशन मीन्स ब्लड वेसल्स को एक्सपांड करना, डाइल्यूट करना, जिसमें से ज़्यादा ब्लड फ्लो कर पाए, मीन्स वो ज़्यादा लूज हो जाए ताकि उसके अंदर से ज़्यादा ब्लड पाए। वाजो कंस्ट्रक्शन मीन्स ब्लड फ्लो कम कर देना, कोई टिश्यू में ब्लड फ्लो कम होता है तो वाजो कंस्ट्रक्शन और वाजोडायलेशन ब्लड फ्लो ज़्यादा जाता है। तो Minoxidil सबसे पहले पुराने ज़माने में एज अ ड्रग यूज़ होती थी हाइपरटेंशन, जिसमें ब्लड वेसल श्रिंक हो जाती है या छोटी हो जाती है, उनको डायलेट करने के लिए ताकि ब्लड फ्लो अच्छे से जाए और हाइपर टेंशन मीन्स ज़्यादा ब्लड प्रेशर वो कम हो जाए। तो ब्लड प्रेशर कंट्रोल करने के लिए यूज़ होता था। कोई भी डॉक्टर्स ने पेशेंट को दिया तो उनके साथ उनको देखा गया कि जो भी पेशेंट ये दवाई ले रहे थे, जो कि अराउंड 40 मिलीग्राम पर डे के डोज में जा रही थी, तो उनको यहाँ बाल्डनेस में रिकवरी नोटिस करी। उन्होंने देखा कि जो भी ये टैबलेट्स खा रहे हैं उनको बालों में भी अच्छी ग्रोथ हो रही है। तो तब से Minoxidil का हेयर के लिए भी यूज़ करना चालू हुआ। अब डेफिनेटली नॉर्मल पर्सन को तो ब्लड प्रेशर नॉर्मल रहेगा, अगर उसको हम 40 मिलीग्राम Minoxidil दे देंगे तो उसकी बॉडी में ब्लड प्रेशर डाउन होने का रिस्क रहेगा। तो साइंटिस्ट ने देखा, डॉक्टर्स ने फाइंड आउट किया कि क्या डोज तक वो सेफ़ है। और दूसरा, हमें पूरी बॉडी में इफेक्ट नहीं चाहिए, हमें सिर्फ स्काल्प में इफेक्ट चाहिए, ना कि बाकी बॉडी हेयर्स में और ओवरऑल। तो उन्होंने ये भी नोटिस किया कि अगर वो सॉल्यूशन फॉर्म में, अल्कोहल बेस्ड सॉल्यूशन फॉर्म में one M L one M L जो बाल्डनेस का एरिया है उतने में लगाया जाए तो वहाँ पे इफेक्टिवली वो वाजोडाइलेशन कर लेगा और बॉडी में साइड इफेक्ट भी नहीं आएंगे, ना तो ब्लड प्रेशर बढ़ेगा, ना हार्ट रेट चेंज होगा और ना ही सूजन आएगी। तो ये जो साइड इफ़ेक्ट कॉमनली हो सकते हैं वो अवॉइड कर सकते हैं। तो ये तरीके से Minoxidil का एक प्रॉपर वे में Minoxidil hair loss के ट्रीटमेंट में यूज़ होना स्टार्ट हुआ।